नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar bihar के विकास के भले ही लाख दावे क्यों ना करते हों, लेकिन आए दिन Bihar में जिस तरह की तस्वीरें निकलकर सामने आती है, nitish kumar के इस दावों की पोल खोल देती है। nitish kumar और नीतीश सरकार की भद पिट जाती है। बता दें कि Bihar में पुल गिरने का और पुल ध्वस्त होने का सिलसिला खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। इसकी शुरुआत होती है अगुवानी पुल से। भागलपुर जिले में की जो अगुवानी पुल है वो ताश के पत्तों की तरह ध्वस्त हो जाती है। उसके बाद Bihar में राजनीति गर्मा जाती है। विपक्ष को यानी बीजेपी को बैठे बिठाए एक मुद्दा मिल जाता है nitish kumar नीतीश सरकार पर हमला करने का। और ऐसे में एक और खबर निकलकर सामने आती है बीते दिनों, जहां जमुई के सोनो प्रखंड में एक पुल का जो पाया था वो धंस गया और अब जमुई के ही जो है एक और प्रखंड यानी चकाई प्रखंड में भी एक और पुल धंसने के कगार पे है। आपको तस्वीरें दिखाते हैं और ये एक्सक्लूसिव वीडियो भी दिखा रहे हैं, जहां देखिए जमुई के आ, सोनो प्रखंड के बाद अब जमुई के चकाई में एक और पुल धंसने के कगार पर है। तो जहां एक तरफ Bihar सरकार यानी महागठबंधन की सरकार Bihar को विकसित करने की, Bihar के तमाम सड़क से लेकर के पुल से लेकर के हर एक चीजों की डेवलपमेंट की बात कर रही है, तो वही दूसरी तरफ ऐसी तस्वीरें भी निकलकर सामने आ रही है। आपको पहले ये तस्वीर दिखा रहे हैं, ये वीडियो दिखा रहे हैं जो कि जमुई के चकाई प्रखंड की है, जहां देखिए किस तरह से ये जो पुल है वो अब गिरने के कगार पर है और ये पुल कभी भी गिर भी सकती है। जमुई के चकाई प्रखंड के चंद्रमणि थाना क्षेत्र के गोपीडीह से बाद बामदह जाने वाली सड़क पर बने लगभग तीस फीट लंबा पुल का पिलर धंसने के कगार पर है। आपको बता दें कि बीते दिन दिनों से जमुई जिले में रुक रुक कर मूसलाधार बारिश हो रही है, जिससे जमुई जिले के अधिकांश नदियों में जलस्तर भी बढ़ गया है, जिसके कारण छोटी छोटी नदियों पर बने पुल के पिलर या तो भ्रष्टाचार के भेंट चढ़ रही है या बालू उत्खनन के कारण क्षतिग्रस्त हो रही है। बीते शुक्रवार को सोनो प्रखंड के चुरहैत होने और सोनो के जो, को जोड़ने वाली जो पुल थी, जो लगभग जिसकी जो दस पिलर है वो धंस गई, जिसका मुख्य कारण बालू उत्खनन बताया जा रहा है। वहीं फिर से चकाई प्रखंड में भी एक पुल के धंसने की खबर आ रही है। ऐसे में क्यों नहीं माना जाए कि सरकार की घोर लापरवाही और भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ रही Bihar की पुल पुलिया। तो देखिए, Bihar के पथ निर्माण मंत्री और Bihar के स्वास्थ्य मंत्री हैं Bihar के डिप्टी सी एम tejashwi yadav, लेकिन Bihar में जिस तरह से पुल धंसने की तस्वीरें आती है, पुल धंसने की खबरें आती हैं, सवाल नीतीश सरकार पर, सवाल तेजस्वी सरकार पर उठते नजर आते हैं। बता दें कि बीते दिनों जिस तरह से जो है जमुई में लगातार मूसलाधार बारिश हो रही है, जिसके वजह से छोटी छोटी नदियों पर जितने पुल पुलिया बनाए गए हैं उनके वो जो है धंसने के कगार पर है। बीते दिनों जमुई के सोनो प्रखंड में जो है एक पुल का दस पिलर धंस गया, जिसके बाद करीब दो दर्जन गांव जो है उन पर असर पड़ा है। और अब जमुई का ही एक और प्रखंड चकाई प्रखंड में एक और पुल जो है वो धंसने के कगार पर है। आप देखिए किस तरह से ये तस्वीरें दिखाती है कि Bihar में जो विकास है वो किस तरह से भ्रष्टाचार का भेंट चढ़ रहा है। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही और भी वीडियोस अपडेट्स के लिए आप देखते रहे news for nation.